इस वीडियो में हम एक Scratch में AI machine learning based एक छोटा सा प्रोग्राम बनाते हैं। इसके लिए हम यूज़ करेंगे ये website machine learning for kids dot co dot U K. इसमें आप एक फ्री में लॉगिन बना सकते हैं जो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, और इसके अलावा आपको एक आई बी एम वॉटसन की वेबसाइट पर भी एक फ्री लॉगिन बनाना पड़ेगा जिसकी इंस्ट्रक्शंस इस वेबसाइट पर आपको मिल जाएंगी। तो हम एक नया प्रोजेक्ट बनाते हैं। यहाँ जाके ऐड न्यू प्रोजेक्ट कर रहे हैं और मान लिया जाए हम इस बार प्रोजेक्ट बनाते हैं सीजन्स के ऊपर कि एक हम मशीन लर्निंग का प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें कि सिस्टम अपने आप समझेगा कि क्या समर्स हैं या विंटर्स हैं। और यहाँ पर आपको ये जो वेबसाइट है machine learning for kids dot co dot U K, आप चार तरीके की मशीन लर्निंग के सिस्टम इस वेबसाइट को यूज़ करके बना सकते हैं। टेक्स्ट बेस्ड जो हम बनाएंगे, या इमेज बेस्ड, या नंबर्स बेस्ड, या साउंड्स बेस्ड। यानी कि हम कुछ सैम्पल इमेजेस देंगे और फिर आई बी एम वॉटसन की सर्विस यूज़ करके एक अपने आप एक मशीन लर्निंग बेस्ड सिस्टम बनेगा जो कि सिमिलर इमेजेस को रिकग्नाइज कर लेगा, या सिमिलर नंबर्स को, या सिमिलर साउंड्स को। तो हम अभी टेक्स्ट बेस्ड बना रहे हैं और हम कह रहे हैं लैंग्वेज इज़ इंग्लिश। तो ये हमारा सीजन्स करके एक नया मॉडल बना। तो सबसे पहले हम इसमें जाएंगे तो हमारे को इस सिस्टम को ट्रेन करना पड़ेगा। ट्रेन करने के लिए हम यहाँ पे जो सिस्टम बना रहे हैं वो हम चाहते हैं कि डिटरमिन करेगा कि समर है या विंटर है। सबसे पहले हमने इसमें पहला लेबल ऐड किया कि यानी पहली कैटेगरी हम बना रहे हैं समर। तो एक ये बकेट खुल गई है जिसमें हम समर से रिलेटेड टर्म्स डालेंगे और फिर सिस्टम को ट्रेन करेंगे। और दूसरी हम कैटेगरी बना रहे हैं विंटर। तो अब हमारे को सोचना है कि समर से रिलेटेड क्या वर्ड्स हैं जिनको हम डालेंगे ताकि फिर हम ये मशीन लर्निंग बेस्ड सिस्टम को ट्रेन कर पाएँ। तो लेट्स से सबसे पहले तो हमने कहा समर ही वर्ड है, फिर हमने कहा हॉट, फिर हमने कहा स्वेट, फिर हमने कहा टेम्परेचर इज़ हाई, फिर हमने कहा पर्सपिरेशन, पर्सपिरेशन, सनी। इसी तरीके से हम फिर विंटर के भी कुछ वर्ड्स ऐड करेंगे। तो winter, cold, low temperature, Snow, cold wave, maybe frost. ध्यान देने वाली बात यह है कि हमारे को दोनों कैटेगरीज में जितनी भी हम कैटेगरीज बना रहे हैं अपनी मशीन लर्निंग मॉडल की, उसमें लगभग सिमिलर नंबर ऑफ हम सैम्पल वर्ड्स दें, बिकॉज अगर हम एक सैम्पल वर्ड्स एक कैटेगरी में ज़्यादा कर देंगे तो जो रिज़ल्ट है वो थोड़ा सा उस तरफ बायस हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने समर के जो हैं एक दो तीन चार पाँच छः दिए हैं और वैसे ही एक दो तीन चार पाँच छः हमारे विंटर के भी वर्ड्स हो गए हैं। तो देखते हैं कि वेदर दिस इज़ सफिशेंट. हम बैक टू प्रोजेक्ट जाते हैं। अब हम यहाँ पे अपनी जो सिस्टम है इसको ट्रेन करना चाहते हैं। तो वो कह रहा है कि अभी तक हमने क्या किया है कि हमने समर और विंटर दो कैटेगरी बनाई है और दोनों में छः छः वर्ड्स जो हैं वो डाले हैं कैटेगरी के। तो अब हम कह रहे हैं कि जो मशीन लर्निंग का मॉडल है इसको ट्रेन करते हैं और ट्रेन करने के लिए ये आई बी एम वॉटसन की बैकग्राउंड में सर्विस यूज़ करेगा। हमने ये अब इस मॉडल को ट्रेन करना शुरू कर दिया और अब ये थोड़ा दो तीन मिनट लेगा मॉडल को ट्रेन करने के लिए। ये पीछे आई बी एम वॉटसन की सर्विस यूज़ कर रहा है। तो जब एक बार ये मॉडल ट्रेन हो जाएगा तो हम इसके फिर आगे देखते हैं कि हम इसको कैसे यूज़ करेंगे Scratch में। हमारा ट्रेनिंग मॉडल तैयार हो गया है। तो हम पहले इसको टेस्ट करके देख सकते हैं कि ये ठीक कह रहा है कि नहीं। तो जैसे हमने कहा कि अगर इट इज़ सो हॉट, तो ये कह रहा है कि it is so hot expression जो है वो समर कैटेगरी को बिलोंग करता है और ये 95% कॉन्फिडेंस के साथ ये बात कह रहा है। आ, वैसे ही अगर हम कहते हैं कि माई टीथ आर चैटरिंग, तो वो इसको रिकग्नाइज कर रहा है एज विंटर, यानी कि ये जो एक्सप्रेशन है माई टीथ आर चैटरिंग ये विंटर कैटेगरी को बिलोंग करता है और सिस्टम कह रहा है कि ये वो 16% कॉन्फिडेंस के साथ कह रहा है। तो I think by and large जो हमने टेस्ट करके देखा कि हमारा जो ये लर्निंग मॉडल तैयार हुआ है ये बाय एंड लार्ज ठीक काम कर रहा है, तो हम इसको अब यूज़ कर सकते हैं Scratch में। तो यहाँ पर अब हम जाकर अगर मेक दबा रहे हैं तो ये हमारे को ऑप्शन दे रहा है कि हम Scratch के पुराने वर्जन में इसको यूज़ कर सकते हैं, Scratch के नए वर्जन में, पाइथन में या गूगल ऐप इन्वेंटर में एक एंड्रॉयड की ऐप बनाने के लिए। तो हम Scratch 3 में इसको यूज़ करते हैं और यहाँ पर ये हमारे को बता रहा है कि जो Scratch 3 में जब हम बनाएंगे तो एक नया एक्सटेंशन Scratch में ऐड हो जाएगा और उसमें हमारे को ये जो ऑप्शंस हैं ये मिलेंगी, recognise text, recognise text with confidence level, जो कि अभी हमने यहाँ देखा कि मशीन जो ये मशीन लर्निंग सिस्टम है ये बताता है कि जो आंसर ये दे रहा है वो उसके बारे में कितना कॉन्फिडेंट है, और उसको यूज़ करके हम फिर कोई गेम या कुछ भी इस तरीके की चीज़ बना सकते हैं। तो अगर हम इसको Scratch में खोलते हैं तो Scratch में ये प्रोजेक्ट खुल गया है और अब हमारे को यहाँ पर एक ये नई कैटेगरी मिल रही है। हमने वहाँ पे उसको इसका नाम सीज़न दिया था, तो इसलिए यहाँ पर ये नया प्रोग्रामिंग ब्लॉक जो है वो ऐड हो गया है और ये हमारे पास ऑप्शन है। तो हम इसको यूज़ करके लेट्स से हम एक बहुत सिंपल सा गेम बनाएंगे कि हम कोई ए आई बेस्ड गेम बनाएंगे कि हम कोई एक्सप्रेशन देंगे और ये जो हमारा कैट की स्प्राइट है ये बताएगी कि ये अभी समर है कि विंटर है। तो इसके लिए हम जो है एक हम ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक रिकग्नाइज टेक्स्ट, एक समर और एक विंटर। तो हम प्रोग्राम बनाते हैं। तो हम कह रहे हैं जैसे Scratch का प्रोग्राम बनता है कि when green flag is clicked, उसके बाद हम कंट्रोल में जाके कह रहे हैं कि फॉर एवर if then की एक कंडीशन को हम कंडीशनल स्टेटमेंट यूज़ करते हुए टेस्ट करेंगे और हम यहाँ पर एक इक्वालिटी का ऑपरेटर लेते हैं। तो अब हम कह रहे हैं कि जो इनपुट है सेंसिंग में जाके हम पहले सिस्टम पहले यूज़र को बोलेगा कि कोई एक्सप्रेशन दो और टेस्ट करेगा कि ये समर का से रिलेटेड है या विंटर से रिलेटेड है। तो हम यहाँ कहते हैं कि ask let's say enter your text, और उसके बाद हम कहते हैं कि जो आंसर आएगा यहाँ पर जो भी यूज़र अपना इनपुट देगा उसको एक आंसर नाम के वेरिएबल पे सिस्टम डाल देगा। और हम चेक कर रहे हैं कि अगर सिस्टम को लगता है पीछे मशीन लर्निंग यूज़ करते हुए कि जो टेक्स्ट इनपुट किया गया है वो समर से रिलेटेड है तो क्या करना है, और अगर इसको हम डुप्लीकेट कर देते हैं कि अगर जो जो एक्सप्रेशन है वो विंटर से रिलेटेड है तो हमें क्या करना है। और अगर हम इस वक्त सिंपल सा कुछ बना देते हैं तो हम कह रहे हैं कि लेट्स से वो कहेगा कि अगर समर है तो कहेगा इट इज़ समर, और अगर वैसे ही अगर वो कहेगा कि अगर विंटर रिकग्नाइज करेगा तो वो कहेगा इट इज़ विंटर। तो अब अगर हम इसको टेक्स्ट कर इसको यूज़ टेस्ट करके देखते हैं तो ये फर्स्ट जो इंस्ट्रक्शन थी वो बोल रहा है एंटर योर टेक्स्ट, और हम लेट्स से पहले सिंपल कुछ ट्राई करते हैं कि हॉट, तो हॉट को हमने टेस्ट किया तो वो कह रहा है इट इज़ समर, और अगर हमने फिर कहा कि इट इज़ फ्रीजिंग तो वो सिस्टम अपने आप पीछे मशीन लर्निंग यूज़ करके कह रहा है कि इट इज़ विंटर। तो इसी तरीके से आप और ट्राई कर सकते हैं कि आई एम स्वेटिंग, अगर वर्ड ये है आई एम स्वेटिंग, एक्सप्रेशन ये है, तो सिस्टम पीछे टेस्ट करके कह रहा है कि इट इज़ समर। तो अगर अब हम कुछ बहुत ही अनरिलेटेड एक्सप्रेशन डालते हैं जैसे कि माय नेम इज़ अतुल, तो देखते हैं सिस्टम क्या करता है। तो वो कह रहा है कि इट इज़ समर.
तो हम बैकएंड में देखते हैं कि हो क्या रहा है। तो अगर हम मशीन लर्निंग के मॉडल में जाके यही एक्सप्रेशन डालते हैं कि माय नेम इज़ अतुल, तो सिस्टम कुछ ना कुछ उसका आंसर दे रहा है, पर यहाँ पर वो कह रहा है कि recognise as summer but with only 31% confidence, क्योंकि ये बहुत अनरिलेटेड कैटेगरी है। तो हमारा जो ए आई बेस्ड सिस्टम है वो इस किस्म का अगर हो तो इस किस्म का गलत आंसर ना दे, तो इसके लिए हम एक जो यहाँ पे ब्लॉक है उस ब्लॉक है उसको यूज़ कर सकते हैं, जो कह रहा था कि recognise text text with a certain confidence level. तो हम इसको कैसे यूज़ करेंगे कि हम कहेंगे कि अगर कॉन्फिडेंस लेवल लेट्स से 80% से कम है तो जो है आंसर मत देना, कहना कि something like I don't understand या इस तरीके का। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि वापस कंट्रोल में जाकर एक इफ़ देन एल्स का कंडीशनल स्टेटमेंट लेते हैं और इसके अंदर हम ये सब बातें एल्स में डाल रहे हैं और हम कह रहे हैं कि वापस यहाँ पर ऑपरेटर में जाकर अब हम कॉन्फिडेंस लेवल चेक कर रहे हैं और हम कह रहे हैं कि अगर कॉन्फिडेंस लेवल किसी परसेंट से कम हो तो क्या करना। तो हम कह रहे हैं कि ये इंस्ट्रक्शन हम दे रहे हैं कि जो भी एक्सप्रेशन यूज़र एंटर करेगा, जिस जो कि हम यहाँ पर आंसर जो भी आएगा उसका इस वेरिएबल में जो सेव हो रहा होगा, अगर उसका कॉन्फिडेंस लेवल लेट्स से लेट्स से हम बहुत एक्यूरेट सिस्टम बनाना चाहते हैं तो हम कह देते हैं कि 90% कि अगर उसका जो भी इनपुट आएगा उसका जो मशीन लर्निंग कह रहा है कि मशीन लर्निंग सिस्टम को क्या लगता है कि वो एक्सप्रेशन समर से रिलेटेड है या विंटर से रिलेटेड है, अगर उसका कॉन्फिडेंस लेवल 90% से कम है तो हम फिर कह रहे हैं कि यूज़र को कह देना कि let's say I I do not understand. तो अगर अब हम इसको टेस्ट करते हैं तो हम हम यहाँ पे वही बात कहते हैं कि माय नेम इज़ अतुल, तो वो कह देता है कि I do not understand because हमने कहा है कि अगर कॉन्फिडेंस लेवल 90% से कम होगा तो कह देना I don't I do not understand. और अगर हम मान लो बहुत ही inaccurate system for any reason बहुत इनएक्यूरेट सिस्टम के साथ रहना चाहते थे तो या तो हम इसको हटा ही सकते हैं क्लॉज को, या जैसे कि टेस्ट करने के लिए, क्योंकि हमने पीछे देखा था कि ये जो एक्सप्रेशन है ये 31% कॉन्फिडेंस लेवल है इसका, तो अगर हम मान लो कह देते हैं कि केवल अगर 25% से कम हो तब यूज़ करना। तो अगर हम अब टेस्ट करते हैं और अब कहते हैं कि माय नेम इज़ अतुल, तो वो कह देता है इट इज़ समर बिकॉज पीछे 31% कॉन्फिडेंस लेवल था उसको कि ये expression my name is Atul summer से रिलेटेड है।
तो यहाँ हमारे को ये बात समझनी चाहिए कि जस्ट बिकॉज हम कह रहे हैं कि आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट सिस्टम है, दैट डजेंट मीन कि वो बहुत ही इंटेलिजेंट सिस्टम है। इट ऑल डिपेंड्स कि उसको हमने डेटा सेट किस किस्म का फीड किया था, वो डेटा सेट कितना एक्यूरेट था, और उसके बेसिस पर ही जो है A I based machine learning systems काम करते हैं। और इसीलिए किस किस्म का डेटा दिया जा रहा है इसी बात पे निर्भर करेगा कि वो सिस्टम कितना बायस्ड है। इसीलिए मशीन लर्निंग और एआई बेस्ड सिस्टम में आजकल एक बहुत बड़ा डिबेट है एथिकल यूज़, क्योंकि मान लिया जाए डेटा बहुत बायस था जेंडर के हिसाब से कि हमने मशीन को ट्रेन करने के लिए जो डेटा डाला वो बहुत ही मेल या फीमेल के लिए किसी एक कैटेगरी के लिए ज़्यादा बायस था, तो फिर हमारा जो एआई बेस्ड सिस्टम बनेगा उसमें भी वो इनहेरेंट बायस होगी। तो ये समझना ज़रूरी है कि मशीन लर्निंग के जो सिस्टम्स हैं वो किस तरीके से काम करते हैं। तो अगेन अगर आपको ये अच्छा लगा तो आप ये machine learning for kids dot co dot U K website में जाइए और वर्कशीट्स में जाकर बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो आप ट्राई करके देख सकते हैं।